सो गाइस अगर आप सोच रहे हो कि आपका फ़ोन काफ़ी स्लो हो गया है और उसे फास्ट कैसे करना है केवल एक मिनट के अंदर तो आप सही वीडियो में पहुँच चुके हो। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस को फास्ट कर सकते हो कुछ ही टिप्स और tricks की मदद से। So let's check it out. So guys इसके लिए हमें आवश्यकता होगी एक डेवलपर ऑप्शंस की। उसको इनेबल करने के लिए आप अपने अबाउट फ़ोन वाले सेक्शन में जाइए और बिल्ट नंबर को सेवन टाइम्स टैप कीजिए। सात बार टैप करने के बाद आपका पासकोड मांगेगा, पासकोड भर दीजिए। अगर पासकोड नहीं डाल रखा तो नहीं मांगेगा। उसके बाद आपके डेवलपर ऑप्शंस इनेबल हो जाएंगे। वो डेवलपर ऑप्शंस आपको सेटिंग्स वाले पेज में ही मिल सकते हैं या फिर अदर सेटिंग्स के अंदर जाके मिल सकते हैं। अलग-अलग फ़ोन का अलग-अलग रहता है। वन प्लस के डिवाइस के सिस्टम वाले ऑप्शन में जाके अंदर हमें डेवलपर ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर हमें कुछ सेटिंग्स इनेबल करनी है और कुछ सेटिंग्स डिसेबल करनी है, जिसकी मदद से आपका फ़ोन काफ़ी फास्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले देखते हैं हम लॉगर बफर साइज़। अब ये लॉगर बफर साइज़ क्या होता है, आपका बफर साइज़ डिसाइड करता है। अब जितना ही बफर साइज़ ज़्यादा होगा कोई भी ऐप को स्टोर करने के लिए, उतना ही ऐप लेस टाइम लेगी। अब इसको ऐसे मानिए, एक रूम है वो खाली पड़ा है, उसके अंदर अगर आपको सामान रखना है तो आप फट से रख के बाहर आ जाओगे। बट अगर वो रूम भरा हुआ है तो आपको नया सामान डालने के लिए थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, उस बाकी सामान को एडजस्ट करके नया सामान डालने के लिए, तो वो ज़्यादा टाइम लेगा। तो आप इस बफर साइज़ को बढ़ा सकते हो अगर आपका फ़ोन काफ़ी स्लो हो गया है, बट रिकमेंडेड है जितना सेट है टू फिफ्टी सिक्स के इतना ही रहने दे। बट अगर आपका फ़ोन स्लो है, काफ़ी पुराना हो गया है, तो आप इसे डेफिनेटली बढ़ाकर अपना लोडिंग टाइम कम कर सकते हो ऐप्स का। सेकंड देखते हैं हम एनिमेशन स्केल या फिर ड्राइंग। एनिमेशन स्केल क्या होता है, कोई भी आप ऐप ओपन करते हो या यूआई के अंदर कोई भी एनिमेशंस, उसका टाइम डिसाइड करता है। ये बाय डिफ़ॉल्ट वन एक्स पे सेट होता है, बट इसको आप फास्ट करने के लिए डिसेबल कर सकते हो, जिसके अंदर आपके पास कोई एनिमेशन नहीं आएगी और डायरेक्ट ऐप्स या फिर जो भी यूआई में आप काम कर रहे हो डायरेक्ट होगा। तो आप यहाँ पर डिफरेंस देख सकते हो वन एक्स और जीरो एक्स के अंदर कि कितना डिफरेंस आता है, एनिमेशन कितना टाइम लेती है। ये मैंने स्लोमो करके दिखाया है ताकि आपको एक अच्छा आइडिया लगे कि ये एनिमेशन स्केल कितना टाइम लेती है। अगर आपका फ़ोन स्लो हो गया है तो इसे डेफिनेटली ऑफ कर दीजिए। Third is hardware accelerated rendering. इसके अंदर क्या होता है, हमें जीपीयू यूज़ करते हैं कुछ रेंडरिंग करने के लिए ताकि हमारे सीपीयू की प्रोसेस की पावर बचे और हमारा फ़ोन स्मूथ हो जाए। तो हमें क्या करना है, फोर्स जीपीयू रेंडरिंग है इसके अंदर, आप सर्च कीजिए ऊपर डेवलपर ऑप्शंस में, आपको देखने को मिल जाएगी, इसे आप ऑन कर दीजिए। बट एंड्रॉयड टेन के यूजर्स को ये देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि एंड्रॉयड टेन के अंदर ये वाला ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल कर दिया है गूगल ने। तो एंड्रॉयड टेन से नीचे वाले एंड्रॉयड नाइन तक इस फीचर को ऑन कर लीजिए, क्योंकि एंड्रॉयड ने खुद ही इसको एंड्रॉयड टेन के अंदर इनेबल कर दिया है। तो ये डेफिनेटली एक अच्छा फीचर है आपके फ़ोन की स्पीड बढ़ाने के लिए। अब बाकी ऑप्शन है force four X M S double A, इसको आप ऑफ कर दीजिए क्योंकि ये गेमिंग के लिए तो खैर अच्छा है अगर आप अच्छी गेमिंग करते हो ताकि आपको जी पी यू का पूरा फ़ायदा मिले, पर ये बैटरी की पावर बहुत ज़्यादा कंज्यूम करेगा और अगर आप इतनी हैवी गेमिंग नहीं करते तो आप इसे ऑफ रखिए ताकि आपको पावर के साथ साथ एक बैटरी कंजप्शन का भी आइडिया लगता रहे और आपकी बैटरी भी अच्छी चले। थर्ड है इसी के अंदर ही डिसेबल एच डब्ल्यू ओवरलेज, इसी को भी ऑफ रखिए क्योंकि अगर ये ऑन रहेगा तो ये भी बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करेगा, तो इसको भी ऑफ रखिए अगर आपके किसी भी डिवाइस के अंदर ये ऑन आपको मिलता है। अब फोर्थ है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। अगर आपका डिवाइस काफ़ी ज़्यादा स्लो हो गया है, मतलब दिक्कत हो रही है बहुत ज़्यादा, तो आप इसको background process limit developer options में सर्च कीजिए और इसको सेट कर दीजिए फोर पर। ये फोर सेट कर दीजिए। अगर आपको अभी भी थोड़ा स्लो लगता है तो उसे थ्री सेट कर दीजिए। जो बैकग्राउंड में प्रोसेसेस है वो इतने में लिमिट हो जाएगी और उसके अलावा कोई भी प्रोसेस है वो अपने आप ही क्लोज हो जाएगी, ताकि आपको ज़्यादा बैकग्राउंड में प्रोसेसेस ना रखनी पड़े और आपका फ़ोन लाइट रहे यूज़ करने में। मल्टीटास्किंग हालांकि तीन चार ऐप्स में ही आप कर पाएंगे, बट स्टिल आपका फ़ोन कंपैरेटिवली काफ़ी फास्ट हो जाएगा अगर आपका फ़ोन स्लो हो गया है। अब वो बंदे जो डेवलपर ऑप्शंस यूज़ करना नहीं चाहते बट चाहते हैं उनके फ़ोन की स्पीड बढ़ जाए, तो उनके लिए कुछ रिकमेंडेड टिप्स है, कुछ डूज एंड डोंट्स है कि आपको करने चाहिए और नहीं करने चाहिए। तो सबसे पहले तो आपके फ़ोन में अगर कोई भी एंटीवायरस की ऐप है उसे अनइंस्टॉल कर दीजिए। ऐसी एंटीवायरस ऐप केवल आपके फ़ोन की स्टोरेज कंज्यूम करती है, आपकी रैम कंज्यूम करती है और आपको कोई भी वायरस प्रोटेक्शन नहीं देती है। सेकेंड, कोई भी ऐप बैकग्राउंड में ऐप है उसको किल मत कीजिए, सारी ऐप्स को रहने दीजिए, क्योंकि जब भी आप ऐप को रीओपन करते हो, रीओपन होते हुए ज़्यादा प्रोसेस लेती है, ज़्यादा पावर लेती है और इसकी वजह से आपका फ़ोन स्लो हो सकता है। तो अगर आपका फ़ोन स्लो हो गया है तो आप ट्राई कीजिए कि बैकग्राउंड में ऐप कम से कम किल हो। थर्ड, आप रूट करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि जो बाय डिफ़ॉल्ट मैन्युफैक्चरर आपको रोम प्रोवाइड करता है वो स्टेबल होती है काफ़ी हद तक, बट आप रूट कर दोगे तो उसके बाद आप क्या उसमें करने वाले हो, स्टेबल या अनस्टेबल, उसका आइडिया आपको एकदम नहीं लगेगा, तो better not to root. Fourth है, कोई भी रैम क्लीनर या ऐसे चीज़ों को भी अनइंस्टॉल कर दीजिए अगर आपके फ़ोन में है, और अगर बाय डिफ़ॉल्ट कंपनी प्रोवाइड करती है तो उसे भी यूज़ ना ही कीजिए, क्योंकि ये सारे रैम क्लीनर्स होते हैं, रैम को क्लीन करने का दावा करते हैं बट उतना इफेक्टिव नहीं रहते। एक्स्ट्रा ऐप आप इंस्टॉल मत कीजिए, अगर आपके फ़ोन में है तो उसे अभी के अभी अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो ये कुछ टिप्स थी, इस वीडियो को मैंने शॉर्ट रखने की कोशिश की बट थोड़ी लंबी हो गई, कोई नहीं, बट आपको एक आइडिया लग गया कि आप कैसे अपने स्मार्टफोन को काफ़ी फास्ट कर सकते हो केवल कुछ फ़ोन के अंदर सेटिंग्स के अंदर चेंज करने से। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर इसके बारे में आपको और जानना है तो हमारी गिज़मिक की ऐप है उसे डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर आपको इसका प्रॉपर आर्टिकल मिल जाएगा, वहाँ पर आप जाके चेक कर सकते हो। सो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.